हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं आपका astrology friend doctor Mahesh Joshi आप सभी का स्वागत करता हूं अपनी डिविजनल चार्ट सीरीज के अंदर। तो प्रीवियस 17 वीडियोस के अंदर मैंने आपको ये बताया कि हम डिविजनल चार्ट को किस तरीके से देखते हैं। दूसरे पार्ट में आप, मैंने आपको नवांश से रिलेटेड डिफरेंट डिफरेंट कंसेप्ट बताए। फिर हमने डी टेन चार्ट को स्टडी किया और प्रीवियस वीडियो के अंदर मैंने सप्तांश चार्ट के बारे में आपको मोटी मोटी बातें बताई। आज मैं बात करूंगा डी ट्वेंटी फोर चार्ट की। मेरी प्रोफेशन से रिलेटेड एस्ट्रोलॉजिकल सीरीज स्टार्ट होने वाली है फर्स्ट नवंबर 2024 से। तो उसमें मैं प्रोफेशन और education से रिलेटेड सभी कॉन्सेप्ट को लूंगा, वहां पर भी मैं इस डी ट्वेंटी फोर चार्ट की बात करूंगा। तो यही बात मैं वहां पर करूंगा, थोड़ा एडवांस लेवल पर मैं बताऊंगा। तो डी ट्वेंटी फोर चार्ट को वो भी लोग आराम से इसको देख सकते हैं जिन्होंने मेरा कोर्स प्रोफेशन का ज्वाइन किया है, और जो ज्वाइन करना चाहते हैं वो उसको जल्दी से ज्वाइन करें। ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर तक उस पर मैंने छूट भी दी हुई है, तो आप मैसेज कर सकते हैं nine zero one three seven nine double eight double nine पर। ये बहुत ही एलोबरेट सीरीज होने वाली है जिसके अंदर प्रोफेशन से रिलेटेड डिफरेंट डिफरेंट एरियाज की हम बात करेंगे। अब मैं शुरू करता हूं कि हम डी ट्वेंटी फोर चार्ट का क्या यूज करते हैं। D twenty four chart is a very important chart. आज के समय में किसी भी व्यक्ति की प्रोग्रेस उसकी education पर डिपेंड करती है, उसका फ्यूचर उसकी education पर डिपेंड करता है। जो लोग एजुकेटेड नहीं है वो भी प्रोग्रेस कर सकते हैं, मगर जो पूरी तरीके से एजुकेटेड है वो प्रोग्रेस करेंगे ही। दो चीजों में डिफरेंस है। आप देखते हो जो लोग कम पढ़े लिखे होते हैं, जिनकी education लेवल ठीक नहीं होता, वो भी सोसाइटी के अंदर काफी आगे बढ़ जाते हैं, बिजनेस में आगे बढ़ जाते हैं। मगर आज का टाइम जो है टेक्नोलॉजी का टाइम है, और टेक्नोलॉजी के टाइम के अंदर आपको यदि सर्टेनली आगे बढ़ना है तो education की रिक्वायरमेंट होगी, क्योंकि बगैर टेक्नोलॉजी के आज की डेट में आप कुछ भी नहीं कर सकते। तो इसलिए जब भी आप किसी का प्रोफेशन देखते हो, किसी भी नेटिव के बारे में ओवरऑल असेसमेंट करना चाहते हो, उसकी जिंदगी किस तरीके से जाएगी, तो पुराने समय में हम उसकी वेल्थ देखा करते थे, आज के समय में wealth, education is the wealth, तो हमें education को देखना आना चाहिए। और education डी वन चार्ट से देखना आधा अधूरा एनालिसिस है, पूरी तरीके से उसे देखना है तो हमें डी ट्वेंटी फोर चार्ट का एनालिसिस अच्छे तरीके से आना चाहिए। तो डी ट्वेंटी फोर चार्ट की मैंने आपको इंपॉर्टेंस बताई है। अब हम बात करेंगे इस पर वन बाई वन अलग अलग टॉपिक्स पर। इसको हम सिद्धांशा चार्ट भी बोलते हैं, चतुर विमाम विमशांसा चार्ट और सिद्धांशा चार्ट भी बोलते हैं। ये चतुर्विंशांशा चार्ट है डी ट्वेंटी फोर। इसके अंदर हम क्या करते हैं, एक जो थर्टी डिग्री की राशि होती है उसको ट्वेंटी फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, और हर एक पार्ट आपका इसमें हो जाता है वन डिग्री फिफ्टीन मिनट्स का।
इस चार्ट को आप तभी यूज करें जब नेटिव का टाइम ऑफ बर्थ आपको बिल्कुल एक्यूरेटली मालूम हो, क्योंकि ये चार्ट बदल जाएगा यदि टाइम ऑफ बर्थ के अंदर फाइव मिनट का डिफरेंस है। पांच मिनट में डी ट्वेंटी फोर चार्ट बदल जाता है। ए, कितने भी मिनट में चेंज हो सकता है, मगर पांच मिनट में तो ये चेंज होगा ही होगा। ऐसा भी हो सकता है one minute, two minute, three minute में चेंज हो रहा है, मगर नेटिव की यदि बर्थ टाइम में फाइव मिनट का डिफरेंस है तो डी ट्वेंटी फोर चार्ट को यूज करने का फायदा नहीं है, क्योंकि फिर उससे हम गलत एनालिसिस करेंगे। तो मैं प्रिकॉशन बोल रहा हूं, जैसे जैसे हायर डिवीजन में हम जाएंगे, तो हायर डिवीजन में जब आप जाओगे तो आपको, या इसे लोअर डिवीजन भी बोलते हैं बहुत लोग, हायर का मतलब जितने ज्यादा डिवीजन में एक राशि को डिवाइड करोगे आप, उतना ही उसमें टाइम में एक्यूरेसी होने की जरूरत है, अदरवाइज इन चार्ट्स को हमें देखने की कोई नीड नहीं है। तो ये मैं पहले से ही प्रिकॉशन बता रहा हूं कि डी ट्वेंटी फोर से अब जब एनालाइज कर रहे हैं, वैसे तो education को बगैर इसके एनालाइज करना बेकार है, कोई यूज नहीं है। डी वन चार्ट से आपको कुछ भी पता नहीं लगेगा, बेसिक आइडिया भी नहीं लग पाएगा। तो डी ट्वेंटी फोर चार्ट इंपॉर्टेंट है। तो हमारी education में प्रेडिक्शन गलत क्यों जाती है? क्योंकि हम डी वन चार्ट को देखकर सब कुछ करते हैं, डी ट्वेंटी फोर चार्ट को अक्सर लोग देखते भी नहीं है और देखना आता भी नहीं है। अब आप देखिए, मैं यहाँ पर इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। तो पहली प्रिकॉशन को मैं रिपीट कर देता हूं, डी ट्वेंटी फोर चार्ट तभी देखें जब बर्थ टाइम बिल्कुल एक्यूरेट हो, कम से कम दो तीन मिनट से ज्यादा का डिफरेंस नहीं होना चाहिए। फाइव मिनट में तो ये बदलेगा ही बदलेगा। अब आ जाते हैं किस तरीके से इसकी कास्टिंग करते हैं, ड्रॉ करते हैं। ऑल्दो आजकल सब मोबाइल ऐप्स के अंदर ये अवेलेबल होता है, पर जो ज्योतिष की जानकारी चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, उनके लिए मैं इसका तरीका बता देता हूं। इसमें क्या होता है, for planet in odd sign एक तीन पांच सात नौ ग्यारह, लग्न भी ऐसे ही निकालेंगे। जब भी कोई भी डिविजनल चार्ट बनाना हो, सबसे पहले लग्न निर्धारित की जाती है। लग्न यहाँ पर किस तरीके से निर्धारित की जाएगी, तो डी ट्वेंटी फोर चार्ट में जो एक डिवीजन है वो वन डिग्री फिफ्टीन मिनट्स का होता है। तो पहला डिवीजन जीरो से लेकर वन डिग्री फिफ्टीन मिनट, दूसरा डिवीजन वन डिग्री फिफ्टीन मिनट से लेकर टू डिग्री थर्टी मिनट, तीसरा डिवीजन टू डिग्री थर्टी मिनट से लेकर three degree forty five minute and so on, आपके डिवीजन्स बदलते जाते हैं। अब आपको क्या करना है, यदि वो ऑड साइन में है लग्न, तो आप उसकी काउंटिंग स्टार्ट करोगे leo साइन से, फाइव साइन से काउंटिंग करोगे। एग्जाम्पल के लिए सपोज लग्न आपकी थ्री डिग्री की है, तो थर्ड चतुर्विंशांशा के अंदर वो जाएगी, थर्ड के अंदर, तो leo से थ्री काउंट करेंगे, फाइव सिक्स सेवन, तो सेवन लग्न बन जाएगी। तो सबसे पहले हम लग्न निकालेंगे, लग्न निर्धारित करेंगे डी ट्वेंटी फोर की, और लग्न के बेस पर पूरा का पूरा डी ट्वेंटी फोर चार्ट आप कास्ट करोगे।
अब उसके अंदर हम प्लेनेट्स को प्लेस करेंगे। प्लेस करने का बड़ा सिंपल सा तरीका है, जो भी प्लेनेट ऑड साइन में है उसकी काउंटिंग स्टार्ट करेंगे हम leo साइन से, और जो भी प्लेनेट इवन साइन में है उसकी काउंटिंग हम करेंगे कैंसर साइन से। मैं आपको प्रैक्टिकली एक एग्जांपल लेकर ये बता देता हूं कि किस तरीके से इस चार्ट को आपको कास्ट करना है। बनाना आना चाहिए, दो मिनट लगती है, बहुत ज्यादा आसान है। और यदि हम astrology में चीजों को सीखना चाहते हैं, astrology में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, तो आपको बचना नहीं चाहिए, सारी चीजें आपके माइंड में रखनी है। और जब आप इसे प्रैक्टिस करते हो तो it will take hardly one minute. जितनी देर में आप उसको ढूंढते हो उतनी देर में आप D twenty four chart cast कर पाएंगे, ज्यादा आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। यहाँ पे मैं अभी का एक एग्जाम्पल ले लेता हूँ, कोई भी कुंडली अभी की खोल लेता हूँ एट प्रेजेंट टाइम की। ये मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ, पर उस समय का टाइम है twenty second October two thousand twenty four, twelve fifty eight, Jaipur Rajasthan का ये मैं वीडियो प्रिपेयर कर रहा हूँ। अब मुझे इनका चतुर्विमांशा चार्ट फॉर्म करना है, तो लग्न में टेन साइन है, that is a even sign, तो काउंटिंग करूंगा मैं कैंसर से। अब लग्न की डिग्री देखिए, ये वन डिग्री फोर्टी टू मिनट है, तो one degree forty two minute second चतुर्विमांशा में जाएगा। तो फोर से कैंसर से काउंट करना है टू, तो फोर फाइव, देखिए फाइव इसकी लग्न हो जाएगी। मैं देखता हूँ लग्न फाइव हो रही है नहीं, डी ट्वेंटी फोर चार्ट ये रहा, देखिए इसकी लग्न फाइव हो गई आपके सामने। आपको ये डी ट्वेंटी फोर चतुर्विमांशा चार्ट दिख रहा होगा, तो इसकी लग्न फाइव होगी। इस तरीके से हम बना सकते हैं। और देख लेते हैं, मैं एक दो प्लेनेट रखना भी दिखा देता हूं आपको। सपोज मुझे यहाँ पर प्लेस करना है, मार्स को प्लेस करना है। मार्स फिफ्टी डिग्री पर है, फिफ्टी मिनट्स पर है केवल। फिफ्टी मिनट का मतलब ये फर्स्ट चतुर्विमांशा में जाएगा। इवन साइन में है तो कैंसर से ही काउंटिंग आपको करनी है, तो ये फोर साइन के अंदर ही आएगा मार्स। तो मार्स को देख लेते हैं क्या फोर साइन में ही आया है इसके डी ट्वेंटी फोर में। अब देखिए मार्स यहाँ पर कहाँ गया, ये फोर साइन में ही आया हुआ है। और देख लेते हैं हम एक दो प्लेनेट। अभी सपोज आप रखना चाहते हो हायर डिग्रीज का, मैं यहाँ पर ले नहीं रहा हूँ टेंशन, चलो वीनस को हम ले लेते हैं। ये इलेवन डिग्री फोर्टीन मिनट है, तो आपका वन डिग्री फिफ्टीन मिनट तक एक चतुर्विमांशा आता है और फोर चतुर्विमांशा आ जाते हैं फाइव डिग्री तक, टेन डिग्री तक एट आ जाते हैं। ये नाइन्थ चतुर्विमांशा के अंदर आएगा, नाइन्थ। तो ये इवन साइन है, तो इसको कैंसर से नाइन काउंट करेंगे हम, कैंसर से नाइन। तो कैंसर ये है फोर, यहां से नाइन काउंट करेंगे तो one two three four five six seven eight nine, twelve sign के अंदर आएगा वीनस। हम देखते हैं डी ट्वेंटी फोर में वीनस ट्वेल्व में आ रहा है नहीं आ रहा है, तो देखिए ट्वेल्व साइन के अंदर वीनस आ रहा है। इन दिस वे यदि कोई भी प्लेनेट ऑड साइन में है तो उसकी काउंटिंग स्टार्ट करेंगे हम leo साइन से। जस्ट देखते हैं हम ऑड वाला देख लेते हैं, मून देख लीजिएगा, तो ये मून भी आपका नाइन्थ चतुर्विमांशा में है, तो ये ऑड साइन के अंदर है।
इसकी काउंटिंग हम leo से करेंगे तो leo ले लीजिए one two three four five six seven eight nine. तो नाइन में हम जाएँगे तो वन साइन के अंदर मून आएगा। हम देखते हैं डी ट्वेंटी फोर चार्ट के अंदर मून कहां पर आ रहा है, तो देखिए वन साइन के अंदर आ रहा है। तो इस तरीके से हम D twenty four chart cast कर सकते हैं। तो casting of D twenty four chart भी हमें आनी चाहिए। तो देखिए कितने आसानी से विद इन फ्यू मिनट्स हम इस चार्ट को ड्रॉ कर सकते हैं। Now will discuss further, इसके बारे में हम और डिटेल वाली बातें अब डिस्कस करेंगे। तो डी ट्वेंटी फोर चार्ट को हमने कास्ट कर लिया। अब नेक्स्ट हम देखेंगे कि इसका क्या यूज है। It is referred for education and learning of all types. अब इसका मतलब ये नहीं है कोई आप फॉर्मल शिक्षा लेने जा रहे हैं, स्कूल या कॉलेज से डिग्री लेने जा रहे हैं, उसको ही नहीं देखते। तो यदि आप ये देख रहे हो, डिग्री इससे चेक कर रहे हो, तो आप बड़ी गलती कर रहे हो। ये हर तरीके की लर्निंग को इंडिकेट करता है। आप अनएजुकेटेड हो सकते हैं, आप स्कूल कभी भी नहीं गए हो सकते हैं, मगर आप किसी एक एरिया के एक्सपर्ट हो सकते हैं। आपको जो भी आपने लर्निंग की है, आपकी लाइफ की जो लर्निंग है, वो भी डी ट्वेंटी फोर चार्ट से हम इंडिकेट करते हैं। It may be sports, even आप एक बहुत अच्छे प्लेयर हैं किसी भी गेम के, चेस के आप अच्छे प्लेयर हैं, टीटी के अच्छे प्लेयर हैं, बैडमिंटन के अच्छे प्लेयर हैं, तो it involve learning and skills. तो डी ट्वेंटी फोर चार्ट हम देखेंगे। लैंग्वेजेस की लर्निंग होती है, कई लोग आठ दस पंद्रह लैंग्वेजेस तक जानते हैं, तो वो भी डी ट्वेंटी फोर का उसमें रोल होता है। और प्रोफेशनल स्टडीज जो भी हम करके आते हैं, उसमें आपको फॉर्मली कोई डिप्लोमा मिलता है या कुछ भी नहीं मिलता है, स्टिल जो प्रोफेशनल स्टडीज होती है वो भी डी ट्वेंटी फोर चार्ट से हम स्टडी करते हैं। तो इन जनरल ये लर्निंग का एक्सटेंशन है फिफ्थ हाउस का। You know fifth house is not only education, शिक्षा ही नहीं है, ऑल काइंड ऑफ लर्निंग है। सो इट इज एक्सटेंशन. जैसे डी सेवन भी फिफ्थ हाउस में प्रोजेनी का एक्सटेंशन है, तो ये डी ट्वेंटी फोर भी फिफ्थ हाउस का ही एक्सटेंशन है। माइन्यूट डिटेल्स ऑफ लर्निंग आपको पता करनी है कि वो किस क्षेत्र में लर्निंग होगी, किस तरीके की लर्निंग होगी, उसकी लर्निंग बेटर होगी नहीं होगी, उसके अंदर ब्रेक होगा, डिफिकल्टी होंगी, इन सभी प्रश्नों का जवाब डी ट्वेंटी फोर ही दे पाएगा। It is studied for academic achievements और फेलियर और ब्रेक इन education. तो ये ब्रेक इन education को भी इंडिकेट करता है, मतलब सब तरह की लर्निंग को करता है, तो education को भी डी ट्वेंटी फोर चार्ट इंडिकेट करता है। अब देखिए मैं आपको इसकी यूटिलिटी समझाने की कोशिश करता हूं। हम जब बर्थ चार्ट देखेंगे तो उसका जो फिफ्थ हाउस है उससे आपको पता नहीं चलेगा आप क्या देख पा रहे हैं, माइन्यूट डिटेल कैसे पता चलेंगी। फिफ्थ हाउस को कोई प्लेनेट एस्पेक्ट कर रहा है तो वो आपकी प्रोजेनी से रिलेटेड अच्छा करेगा, आपका इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड अच्छा करेगा, आपके पूर्व जन्मों, अच्छे पूर्व जन्मों को, कर्मों को वो इंडिकेट कर रहा है, या वो आपकी education को इंडिकेट कर रहा है। इसलिए डी वन चार्ट में बहुत ज्यादा बड़ी लिमिटेशंस है। लोग पूछते हैं हमें कैसे पता चलेगा किस एरिया के अंदर हमें अच्छे फल देने वाला है, तो आपको कैसा पता चलेगा, उस कैसे का जवाब आपके divisional charts हैं।
आपको किसी भी चीज की माइन्यूट डिटेल चाहिए एक पर्टिकुलर फील्ड की, देखिए फिफ्थ हाउस के ही कई सारे फर्दर डिवीजन है, इवन डी फाइव चार्ट भी हम यूज करते हैं। तो फिफ्थ हाउस से आप प्रोजेनी देखते हो तो उसमें प्रोजेनी से रिलेटेड डिटेल के लिए हम डी सेवन देखते हैं, और education से, लर्निंग से रिलेटेड सभी डिटेल्स के लिए आप डी ट्वेंटी फोर चार्ट देखेंगे। Further, this chart is not only about formal education और some kind of degree in education, but it is also, it also gives overall learning of a person, be it in the form of a formal education, degree or practical learning based on his experiences in life. तो मैंने अभी जैसा बताया, ये केवल आपकी किसी डिग्री, डिप्लोमा या फॉर्मल education को ही इंडिकेट नहीं करता। आप लाइफ के अंदर जो भी चीजें सीख पाते हैं, जिस तरीके की चीजें सीखते हैं, आपको जो भी नॉलेज आप गेन करते हैं, उस सभी तरीके की लर्निंग को ये इंडिकेट करता है। आप देखते हैं, आप बिल्डिंग बनाते हैं, एक आर्किटेक्ट होता है, उसने एक डिग्री ली होती है, मगर एक आपका राजमिस्त्री जो आता है वो आर्किटेक्ट से किसी भी तरीके से अपनी नॉलेज में कम नहीं होता है, जबकि वो किसी स्कूल में नहीं गया होता, कॉलेज में नहीं गया होता, उसकी लर्निंग लेवल बहुत हाई होती है। हम जब भी बहुत सारे एरियाज के अंदर जाते हैं, वहां पर एजुकेटेड लोग फेल हो जाते हैं, वहां पर हम उस, उन लोगों को बुलाते हैं जिन्हें उन क्षेत्रों में काम करने का एक्सपीरियंस होता है। तो लर्निंग का मतलब कोई फॉर्मल education ही नहीं होता, इनफॉर्मली भी आपने क्या सीखा है वो भी आपको डी ट्वेंटी फोर चार्ट ही बताएगा। अब डी ट्वेंटी फोर चार्ट के ऑल ट्वेल्व हाउसेस से हम क्या-क्या किस तरीके से देखेंगे उसके बारे में मैं बेसिक कंसेप्ट यहाँ पर एक्सप्लेन करूंगा। डी ट्वेंटी फोर चार्ट का जो फर्स्ट हाउस है, हर एक डिविजनल चार्ट का फर्स्ट हाउस सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। वो पर्सन का इंटरेस्ट इन जनरल बताता है about the significations related to that one particular divisional chart. वो उस व्यक्ति का इंटरेस्ट बताता है, उस चार्ट से रिलेटेड कारकत्वों में उसका कितना इंटरेस्ट है, वो किसी भी डिविजनल या वर्ग कुंडली का लग्न इंडिकेट करता है। तो डी ट्वेंटी फोर का काम है education या लर्निंग। तो देखिए इसका फर्स्ट हाउस क्या है, वो बताएगा general level of education, interest in learning and afflicted lagna is not good for educational achievements. यदि डी ट्वेंटी फोर की लग्न एफ्लिक्टेड है, मैं समय समय पर आपको बताता रहता हूं कि एफ्लिक्टेड क्या होता है। A strong lagna is must for higher education, type of education a person is interested और इज ऑफ his liking. तो देखिए डी ट्वेंटी फोर की लग्न केवल यही नहीं बताती कि आपकी हायर education होगी, वो ये भी इंडिकेट करेगी कि आप किस तरीके की education लेंगे, क्या वो education आपकी पसंद की होगी या नापसंद की होगी। डिसलाइकिंग की education होने के बावजूद भी हम हायर education लेते हैं, क्योंकि हम कंपेल करना करते हैं, हमें पेरेंट्स कंपेल करेंगे कि आपको इंजीनियरिंग करनी है, ये करनी है, हो सकता है आपका ह्यूमैनिटीज में इंटरेस्ट हो, तो education आप किस फील्ड में ले रहे हो वो लाइकिंग भी हो सकती है और डिसलाइकिंग भी हो सकती है। आपको पता चलेगा कि आपको लाइकिंग की education मिलेगी या नहीं, वो आपकी लग्न इंडिकेट करेगी। यदि लग्न बेनिफिक इन्फ्लुएंस के अंदर है लग्न पर सभी तरह के शुभ प्रभाव हैं तो आपको हायर education भी मिलेगी और वो साथ में आपकी पसंद की भी मिलेगी, दोनों तरीके से वो बेटर होगी। आपकी लग्न ठीक है मगर उस पर कोई मेलिफिक इन्फ्लुएंस भी यदि पड़ रहा है, बेनिफिक भी पड़ रहा है, तो आपकी education ठीक ठाक होगी मगर वो आपकी लाइकिंग की नहीं होगी। इस तरीके से हमें उसे इंटरप्रेट करना पड़ेगा। अभी जो मैंने एक चार्ट बताया था उसमें मैं देखता हूं कि आपको मैं डी ट्वेंटी फोर में समझाने की कोशिश करता हूं कि लग्न को हम किस तरीके से देखते हैं। तो यहाँ पर ये आपको थोड़ा छोटा दिखाई दे रहा होगा, तो ये फाइव साइन की लग्न है leo की डी ट्वेंटी फोर की। अब लग्न पर हम देखते हैं, देखिए इसको सैटर्न एस्पेक्ट कर रहा है, तो सैटर्न का एस्पेक्ट पॉजिटिव नहीं माना जाता है, मगर साथ में इसको जुपिटर भी एस्पेक्ट कर रहे हैं। जुपिटर एस्पेक्ट कर रहा है तो पॉजिटिव हो गया। इसका जो लॉर्ड है वो आपका यहाँ त्रिकोण में जाकर बैठ गया है, मित्र राशि में बैठ गया है, तो उसकी लग्न पर नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों तरीके के इन्फ्लुएंसेस हैं। एक तरीके से नेगेटिव इन्फ्लुएंस भी है, एक तो फिफ्थ लॉर्ड एस्पेक्ट कर रहा है तो आपका डी ट्वेंटी फोर के केस में फिफ्थ लॉर्ड का बहुत बड़ा रोल हो जाता है, फिफ्थ हाउस का ही ये एक्सटेंशन होता है। साथ में इसको एक्चुअली सिक्स्थ लॉर्ड भी वो कर रहा है, तो यहाँ पर अब एवरेज काइंड ऑफ इसकी education हम मानकर चलेंगे। education होगी मगर वो हो सकता है इसके इंटरेस्ट की ना हो, और इंटरेस्ट की हो तो वो एवरेज education होगी, बहुत हाई लेवल तक ये नहीं जाएगा। दोनों तरह की चीजें होंगी, या तो ये हायर लेवल तक education लेगा तो इसके इंटरेस्ट की नहीं होगी, एक चीज पॉजिटिव है एक चीज नेगेटिव है, और यदि इसके इंटरेस्ट की education होगी तो ये बहुत हायर लेवल तक education नहीं ले पाएगा। इस तरीके से हम इसको कंक्लूड कर सकते हैं। तो स्ट्रॉन्ग लग्न is must for higher education. तो ये एवरेज है, एक मैलेफिक इन्फ्लुएंस है, एक बेनिफिक इन्फ्लुएंस है, उसको हम एवरेज मानेंगे। ज्यादातर केसेस में बहुत स्ट्रॉन्ग लग्न नहीं होगी, बीच की स्थिति होगी। सेकंड हाउस आपका बताता है family background and support one gets from family, the financial position of your family for your education, basic studies and memories. तो सेकंड हाउस आपको इंडिकेट करेगा। देखिए आज के समय पर बगैर इन्वेस्टमेंट के, बगैर मनी के आपको ये हायर education ले नहीं सकते। आप में कितना भी टैलेंट है उसके बावजूद भी आपको यदि इवन आपका आईआईटी में हो जाता है तो वहाँ बहुत हायर फी है, आईआईएम्स में हो जाता है वहाँ भी बहुत हायर फी है। तो आपका जो फैमिली बैकग्राउंड है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है हायर education के लिए। फाइनेंशियल पोजीशन ऑफ फैमिली कैसी होगी, आपकी education को वो बियर कर पाएगी या नहीं कर पाएगी, वो डी ट्वेंटी फोर चार्ट के सेकंड हाउस से देखेंगे। आपकी बेसिक स्टडीज को भी, ग्रूमिंग को भी यही इंडिकेट करता है डी ट्वेंटी फोर चार्ट का सेकंड हाउस। तो वो wealth required for the education को इंडिकेट करेगा। आपकी फैमिली के पास रिसोर्सेज अवेलेबल है या नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोगों की फैमिली के पास रिसोर्सेज नहीं होते। वो ग्रेजुएशन के बाद जैसे ही उनको अपॉर्चुनिटी मिलती है वो जॉब करना उन्हें पड़ता है और वो हायर education के लिए नहीं जा पाते।
तो इस तरीके के कॉम्बिनेशन के लिए आप दूसरा भाव देखेंगे कि आपको पैसे की कमी तो नहीं होगी कहीं education लेने में। यदि सेकंड भाव और सेकंड लॉर्ड की स्थिति अच्छी है डी ट्वेंटी फोर के अंदर, तो ऐसे पर्सन को मनी की कमी नहीं होगी education के लिए। तीसरा भाव, effort done to get education, the attitude towards education, colleagues of school and relation with them, short travel for studies, attention one pay towards studies and junior students in school, इन सभी चीजों को तीसरा भाव रिप्रेजेंट करता है। अब ये डी ट्वेंटी फोर का थर्ड हाउस है। थर्ड हाउस एफर्ट का हाउस होता है, हमें मालूम है, सहज भाव बोलते हैं इसको, पराक्रम भाव बोलते हैं। तो अब डी ट्वेंटी फोर का थर्ड हाउस आपके education में एफर्ट को इंडिकेट करेगा कि education लेने के लिए आपको कितने एफर्ट करने पड़ेंगे या आप कितने एफर्ट कर सकते हो। आपका education के तरफ एटीट्यूड कैसा है वो भी थर्ड हाउस बताएगा कि एटीट्यूड ही आपका खराब है या बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग एटीट्यूड है, आप education की तरफ पूरी तरीके से इंक्लाइंड है और हंड्रेड परसेंट एफर्ट कर रहे हैं या बिल्कुल एफर्ट नहीं कर रहे और बिल्कुल भी education लेना ही नहीं चाहते, वो सब कुछ तीसरे भाव से पता चलेगा। आपके जो फ्रेंड सर्कल है कॉलेज के अंदर, स्कूल के अंदर, और उनके साथ आपके कैसे रिलेशंस हैं, ये आपके रिलेशंस को इंडिकेट करेगा related to education. Third house is the house of relations also. Further short travel for studies because the house of the short travel. तो यहाँ पर तीसरा भाव घूमने के लिए नहीं है। डी ट्वेंटी फोर का थर्ड हाउस आपके स्टडीज के लिए जो आप शॉर्ट ट्रेवल करोगे उसको इंडिकेट करेगा। And attention one pay towards studies, आप कितना फोकस दो स्टडीज के लिए। जूनियर स्टूडेंट मतलब जैसे आपका बर्थ चार्ट में थर्ड हाउस आपके यंगर ब्रदर एंड सिस्टर्स को रिप्रेजेंट करता है, इसी तरीके से डी ट्वेंटी फोर का थर्ड हाउस आपके जूनियर स्टूडेंट्स को रिप्रेजेंट करेगा, वो स्कूल के हों या कॉलेज के हों। अब आता है fourth house of the D twenty four chart, इसकी बात करेंगे हम। The happiness of education और डिफिकल्टीज फेस, दोनों चीजें। आपको पढ़ने में कितना आनंद आएगा, आपकी पढ़ाई कितनी कंफर्टेबली जाएगी, कंफर्टेबल होंगे या नहीं आप education में, या आप डिफिकल्टीज फेस करेंगे, वो फोर्थ हाउस इंडिकेट करता है। The formal education which is pursued from home, generally graduation तक की education को होम से मानकर चलते हैं, मगर जो बहुत छोटे टाउन्स में रहते हैं उनकी स्कूल तक की education को फोर्थ हाउस से हम देखेंगे, और अदर केसेस में education up to graduation fourth house से हम यहाँ पर देखेंगे। डी ट्वेंटी फोर का जो फिफ्थ हाउस है ये इंटेलिजेंस को बताता है एक पर्सन की, उसकी फील्ड ऑफ education को इंडिकेट करेगा। अब देखिए आपको पता करना है, लोग देखते हैं डी वन से, आप डी ट्वेंटी फोर से देखिए उसका fifth house field of education को इंडिकेट करेगा कि आप किस फील्ड के अंदर जाएंगे, उन पर किन प्लेनेट का इन्फ्लुएंस है उसके हिसाब से हम इंडिकेट करेंगे। यदि आपके मैलिफिक प्लेनेट्स का इन्फ्लुएंस है तो टेक्निकल और इंजीनियरिंग साइड की education हो सकती है, बेनिफिक प्लेनेट का इन्फ्लुएंस है तो ह्यूमैनिटी टाइप की आपकी education हो सकती है।
A strong fifth house give sharp brain, higher education. This is house seen for subject which a person study. आप कौन सा सब्जेक्ट स्टडी करोगे उसके लिए आपको डी वन के फिफ्थ हाउस की बजाय डी फोर के, डी ट्वेंटी फोर के फिफ्थ हाउस पर आप फोकस करें। ये मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ, डी ट्वेंटी फोर का इनका ये फिफ्थ हाउस है। तो फिफ्थ हाउस को हम देखते हैं, ये इसके अंदर नाइन साइन है, लग्न लॉर्ड यहाँ पर आकर बैठा हुआ है। ये लग्न लॉर्ड का यहाँ पे प्लेसमेंट अच्छा है, लग्न लॉर्ड के लिए भी ये प्लेसमेंट अच्छा है। अब फिफ्थ लॉर्ड की जब मैं यहाँ पर बात करता हूँ तो फिफ्थ हाउस देखोगे तो फिफ्थ लॉर्ड भी देखोगे तो जुपिटर दूसरे त्रिकोण में जाकर बैठा हुआ है, हालांकि वो राहु केतु के से एफ्लिक्टेड है, स्टिल वो आपका एक मित्र राशि के अंदर बैठा हुआ है और साथ में वो दूसरे त्रिकोण में अपने आप से फिफ्थ में भी बैठा हुआ है, लग्न से भी फिफ्थ हाउस के अंदर बैठा हुआ है और वो अपने भाव को देख भी रहा है, अपने भाव को देख भी रहा है। कोई किसी भी भाव को उसका लॉर्ड देखता है तो वो स्ट्रांग हो जाता है। इस नेटिव का फिफ्थ हाउस क्वाइट स्ट्रांग है, फिफ्थ हाउस बहुत स्ट्रांग है। अब इसकी एज ए टाइप ऑफ education देखिए, फिफ्थ हाउस पर इन्फ्लुएंस किसका है, इसके फिफ्थ हाउस में इन्फ्लुएंस है सन का एंड जुपिटर का। तो सन और जुपिटर एक्चुअली ह्यूमैनिटीज या government related, political science, MBA, management और बैंकिंग, इस तरीके की education को इंडिकेट करता है। तो इसकी बहुत एक्सीलेंट education होगी और इस पर्टिकुलर फील्ड के अंदर इसकी education होगी जिस भी पर्सन का इस समय पर बर्थ हुआ होगा, ये हम इससे असेस कर सकते हैं। मैं आपको केवल बेसिक आइडिया बता रहा हूं कि how to check it. अब आता है सिक्स्थ हाउस। तो sixth house we know the competition. आपकी जो कुंडली का सिक्स्थ हाउस होता है वो हर तरीके के कंपटीशन को बताता है। आप कहीं कॉन्ट्रैक्टर हैं तो कॉन्ट्रैक्ट में आपका जो कंपटीशन है, आप एक प्लेयर हैं तो गेम में आपका कंपटीशन है, आप एक दुकान खोल के बैठे हुए हैं, बगल में किसी की शॉप होगी तो दोनों शॉपकीपर्स का कंपटीशन भी सिक्स्थ हाउस से इंडिकेट होगा। मगर डी सिक्स, डी ट्वेंटी फोर का सिक्स्थ हाउस वो कंपटीशन बताएगा related to studies. It is the competition with student with whom you compete. तो जिन स्टूडेंट से आप कंपीट कर रहे हो उसको ये बताएगा। साथ में it also indicate obstacles in education. A strong sixth house or malefic in sixth house gives a sense of competition and person gets high rank in the class. यदि आपका स्ट्रॉन्ग सिक्स्थ हाउस है और malefic in the sixth house हो, मैलेफिक सिक्स्थ हाउस के अंदर आपको कॉम्पिटिटिव पावर को बढ़ाते हैं, तो आपका स्ट्रॉन्ग सिक्स्थ हाउस है यदि डी ट्वेंटी फोर का, मैं डी वन की बात नहीं कर रहा हूं, तो आप अपनी क्लास में हायर रैंक में आएंगे और को कंपटीशन में आप डिफीट देंगे और आप आगे बढ़ेंगे। या आप कोई भी एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे हो तो आपके जो कुलिग्स हैं, जो साथ में जो भी लोग दे रहे हैं, उनको आप डिफीट करके आगे बढ़ने की पॉसिबिलिटी होगी। तो strong sixth house of the D twenty four indicate कि आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम को क्लियर करने की कैपेबिलिटीज रखते हैं।
Seventh house activities in student life और कोऑपरेशन बाय फेलो स्टूडेंट, तो एक पार्टनरशिप होगी, आपके साथ के ग्रुप वाले लोग आपको किस तरीके से कोऑपरेट करते हैं और ऐसी एक्टिविटीज जो स्कूल या कॉलेज अथॉरिटीज के सामने आए, आप एक प्लेटफॉर्म आपको मिलेगा कॉलेज और स्कूल में, education के बेस पर आपको सब लोग आइडेंटिफाई करेंगे, आपको पहचानेंगे। यदि आपका सेवेंथ हाउस स्ट्रोंग है, आप एक पब्लिक फिगर स्कूल के अंदर बन जाओगे, आपकी एक से होगी और आपका लोगों के अंदर आप पॉपुलर होंगे due to your educational activities, कि आप टॉपर होगे, आपको सब जानेंगे कि ये स्कूल के टॉपर हैं। इस तरीके की आपकी एक्टिविटीज होंगी। Eighth house of the D twenty four, hidden aspect of education, the activities which are secretly taken without knowledge of other students. One student who study night and bully other student during day using unfair means, research related studies, slow learning, break in education. तो ये बहुत सारी चीजों को एट्थ हाउस इंडिकेट करता है। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो अपने घर में आएंगे और वो पढ़ लेंगे और इसके बाद वो घूमते रहते हैं, अपनी पढ़ाई पूरी की, चार पांच घंटे का टारगेट बनाया, घूमते रहेंगे। दूसरे लोग सोचेंगे तो घूमता रहता है मगर उसका रिजल्ट एक्सीलेंट आता है और वो अपने साथ वालों को खराब कर देते हैं, क्योंकि वो सीक्रेटली अपनी तैयारी कर रहे हैं, वो अपनी प्लानिंग के साथ तैयारी कर रहे हैं और दूसरे लोगों को डिस्ट्रैक्ट करते हैं, वो भी एट्थ हाउस इंडिकेट करता है। इसी तरीके से ऐसे लोग अनफेयर मींस को भी यूज करते हैं education के लिए, चीटिंग वगैरह करेंगे या कहीं पे सेलेक्ट होने के लिए, नंबर बढ़ाने के लिए टीचर से मिलेंगे, किसी को कुछ आपका घूस दे सकते हैं, इस तरीके से ब्राइबरी दे सकते हैं, उन मींस को भी यूज करेंगे। वो रिसर्च से रिलेटेड स्टडीज भी एट्थ हाउस से आती हैं। स्लो लर्निंग इंडिकेट करता है और ब्रेक इन education को भी एट्थ हाउस इंडिकेट करता है। एट्थ लॉर्ड फिफ्थ में चला जाए, फिफ्थ लॉर्ड एट्थ में चला जाए, मैं डी ट्वेंटी फोर की चार्ट के बारे में बता रहा हूं, तो education से रिलेटेड आपको कुछ ना कुछ प्रॉब्लम जरूर आएंगी। अब हम आएंगे ninth house of the D twenty four chart. The teacher you education and knowledge, teacher who educate you, ये मान के चलिए जो आपको पढ़ाते हैं, आपको जो नॉलेज बताते हैं, वो आपको नाइन्थ हाउस से देखेंगे। Sincerity and religiousness in your studies and the respect you give to your teacher. आप कितने सिंसियर हैं स्टडीज के अंदर, आप उसमें रिलीजियस हैं या नहीं स्टडीज में, और आप टीचर का कितना रेस्पेक्ट करते हैं, वो नाइन्थ हाउस आपको इंडिकेट करेगा। लॉन्ग ट्रेवल फॉर education, जो फॉरेन जाते हैं या ऐसे एरियो में पढ़ने के लिए जाते हैं बच्चे जो आपके रेजिडेंशियल एरिया से बहुत दूर हैं, जहाँ पे कल्चर चेंज हो जाती है, जहाँ आपके जानने वाले लोग नहीं होते, वो भी नाइन्थ हाउस इसमें इन्वॉल्व होगा। हायर education तो आप नाइन्थ हाउस से देखते ही हैं, जैसे फिफ्थ हाउस से भी आप education देखते हो। Ninth house is for the alternate education, higher education, education of your choice को भी नाइन्थ हाउस इंडिकेट करता है। कई बार हमने पूरी education ले ली होती है, गवर्नमेंट जॉब कर रहे होते हैं, उसके बाद हमको लगता है कि हमें ये चीज और करनी चाहिए और वो हम करते रहते हैं। That is also from ninth house, जो भी हम अपनी चॉइस की education करते हैं। जो फिफ्थ हाउस है वो कंपल्सन में होता है, हमें करना ही है ये चीज। आपको जॉब लेना है तो इंजीनियरिंग करनी है या आपको मेडिकल करना है, मगर ninth house is your education of your own choice. Further आता है आपका tenth house of the D twenty four chart.
The status of educational field, popularity in the school, how a person teach a students, your impression in others mind, actions in education field. तो ये बेसिकली कर्म भाव है, education से रिलेटेड कर्म भाव है। तो education से related name, fame, reward, award, ये सब आपको टेंथ हाउस से देखने हैं। आपका क्या स्टेटस है एजुकेशनल फील्ड में। एजुकेशनल फील्ड जहां भी आप पढ़ रहे हो तो आपका कॉलेज में नेम फेम होगा, यदि आपका टेंथ हाउस स्ट्रांग है तो आपको सब लोग जानेंगे। स्कूल में आपकी पॉपुलैरिटी होगी, वो भी टेंथ हाउस इंडिकेट करता है। नेक्स्ट हम देखेंगे eleventh house of the D twenty four chart, gains derived from education. अब ये गेन है एक्चुअली, गेन भाव, मगर ये education वाले चार्ट का गेन भाव है। तो आपने जो भी गेन्स education से डिराइव किए हैं वो आपको इलेवेंथ हाउस इंडिकेट करेगा। education से आपको अवार्ड मिलते हैं, आप टॉप कर गए, स्कॉलरशिप मिलती है, आपको मेडल्स मिलते हैं जब आप टॉप करते हो किसी भी क्लास में, या आपकी कोई रैंक आती है किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में टॉप करते हो। इसके बाद आपके friends and seniors of college and relationship with them is also indicated by eleventh. Juniors third house से देखते हैं, आपके फ्रेंड्स और जो सीनियर्स हैं कॉलेज में उसको हम इलेवेंथ हाउस से देखेंगे। लास्ट अब हम ट्वेल्थ हाउस की बात करेंगे डी ट्वेंटी फोर्थ के। तो education obtained at a place other than work place. आप कहीं दूर जाकर पढ़ते हो, आपकी कुंडली देखते ही लोग कहते हैं कि आपने कहीं बाहर से education ली होगी, तो उसमें डी ट्वेंटी फोर चार्ट के ट्वेल्थ हाउस का इन्वॉल्वमेंट होता है। फॉरेन स्टडीज, जब अब्रॉड जाकर आप स्टडीज करते हो उसमें भी ट्वेल्थ हाउस का रोल होता है। Foreign languages, foreign land, expenditure incurred in education, तो बाहर की जो भी भाषाएं आप पढ़ते हो वो भी ट्वेल्थ हाउस का रोल होता है उसके अंदर। डी ट्वेंटी फोर के ट्वेल्थ हाउस का, नॉट डी वन के ट्वेल्थ हाउस का। फॉरेन लैंड में जाकर आप education लेते हो, फॉरेन का मतलब होता है अवे फ्रॉम कल्चर। एक ही देश के अंदर बहुत ज्यादा दूर जाकर आप पढ़ रहे हो उसको भी आप फॉरेन लैंड मानकर चले। आपके जो भी खर्चे होंगे education से रिलेटेड उसको भी हम ट्वेल्थ हाउस से इंडिकेट करेंगे। तो आज की क्लास में यहीं तक रखूंगा। डी ट्वेंटी फोर चार्ट के सभी बारह भावों से आपको क्या देखना है वो मैंने बताया। आप इसकी प्रैक्टिस डालें, जब भी किसी की भी आप education देख रहे हैं तो डी वन चार्ट से आप सरसरी नजर से देखें, मगर आप माइन्यूट डिटेल उसकी चाहते हैं कि किसी भी पर्सन की education में कौन कौन सी चीजें आएंगी, उसके लिए जैसे मैंने आपको बताया डी ट्वेंटी फोर चार्ट के सभी बारह भावों को आप एनालाइज करें, उससे आपको उसकी education की माइन्यूट डिटेल्स पता चलेंगी। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। नमस्कार, धन्यवाद।